मूल अधिकारों का उद्देश्य कानून की सरकार, रूल ऑफ लॉ को स्थापित करना है, न कि व्यक्तियों या संस्थाओं के इशारों पर काम करने वाली सरकार की। इसका अर्थ यह है कि देश का शासन कानून द्वारा संचालित होगा, न कि किसी व्यक्ति, समूह या वर्ग की इच्छाओं और शक्तियों द्वारा। इसका उद्देश्य कानून को सर्वोपरि बनाना है, ताकि सभी नागरिकों को समान अधिकार और न्याय मिले, भले ही उनकी सामाजिक, आर्थिक या राजनीतिक स्थिति कुछ भी हो। आइए इसे उदाहरणों के साथ समझते हैं। एक, कानून की सर्वोच्चता, सुप्रीमेसी ऑफ लॉ। कानून की सरकार का मतलब है कि कानून सब पर समान रूप से लागू होगा और यह सभी नागरिकों के लिए समान अधिकार सुनिश्चित करेगा। कोई भी व्यक्ति, चाहे वह कितना भी शक्तिशाली क्यों न हो, कानून से ऊपर नहीं हो सकता। उदाहरण, मूल अधिकारों के तहत अनुच्छेद चौदह, समानता का अधिकार। यह सुनिश्चित करता है कि कोई भी व्यक्ति कानून की नजर में समान होगा। इसका मतलब है कि किसी भी व्यक्ति के साथ किसी भी आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। यह कानून को सभी के लिए एक समान रखता है, चाहे वह साधारण नागरिक हो या देश का प्रधानमंत्री। यदि कोई सरकारी अधिकारी कानून का उल्लंघन करता है तो उसे भी वैसी ही कानूनी प्रक्रिया का सामना करना पड़ेगा जैसा कि एक साधारण नागरिक को करना पड़ता है। उदाहरण के तौर पर, किसी नेता द्वारा भ्रष्टाचार करने पर उसे भी वही सजा मिलेगी जो एक आम व्यक्ति को मिलती है। दो, मनमानी के खिलाफ सुरक्षा। कानून की सरकार की एक महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि यह किसी व्यक्ति या संस्था को मनमाने ढंग से सत्ता का दुरुपयोग करने से रोकता है। कानून द्वारा सभी सरकारी कार्रवाइयों का आधार और दिशा निर्देश निर्धारित होते हैं। उदाहरण, अनुच्छेद 21, जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार। यह गारंटी देता है कि किसी भी व्यक्ति को बिना कानूनी प्रक्रिया के उसके जीवन या व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता। इसका अर्थ है कि कोई भी सरकारी अधिकारी या कोई व्यक्ति अपनी मर्जी से किसी की स्वतंत्रता को नहीं छीन सकता। उदाहरण के लिए, किसी भी व्यक्ति को बिना उचित कानूनी प्रक्रिया, जैसे कि गिरफ्तारी वारंट या सुनवाई, के जेल में नहीं डाला जा सकता, चाहे वह किसी शक्तिशाली व्यक्ति के खिलाफ आरोप ही क्यों न लगाए। तीन, सत्ता के दुरुपयोग को रोकना। अगर सत्ता व्यक्तियों के हाथों में केंद्रित हो और कानून के बजाय व्यक्तियों की इच्छाओं पर चलने लगे, तो इससे भ्रष्टाचार और अनैतिक शासन का खतरा बढ़ जाता है। मूल अधिकार यह सुनिश्चित करते हैं कि कानून के जरिए सत्ता का सीमांकन हो और व्यक्तिगत अधिकारों की सुरक्षा हो। उदाहरण, अनुच्छेद 22 संवैधानिक उपचार का अधिकार। यह अधिकार नागरिकों को यह शक्ति देता है कि वे यदि अपने किसी मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता हुआ महसूस करते हैं तो सीधे सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में याचिका दायर कर सकते हैं। इससे यह सुनिश्चित होता है कि किसी भी व्यक्ति की मनमानी के खिलाफ कानूनी सहारा मौजूद है। उदाहरण के तौर पर, अगर किसी व्यक्ति को उसकी जाति के आधार पर नौकरी में भेदभाव का सामना करना पड़ता है तो वह सीधे न्यायपालिका के पास जाकर अपने अधिकारों की सुरक्षा के लिए आवेदन कर सकता है। अगला आ चार, लोकतांत्रिक मूल्यों की रक्षा। कानून की सरकार का मुख्य उद्देश्य लोकतांत्रिक मूल्यों की रक्षा करना है, जहां सभी व्यक्तियों को अपने अधिकारों की सुरक्षा की गारंटी मिलती है और कोई भी सत्ता का दुरुपयोग नहीं कर सकता। इसके लिए एक ऐसी व्यवस्था का निर्माण किया जाता है जहां सभी निर्णय कानूनी प्रक्रिया के आधार पर होते हैं। उदाहरण, अनुच्छेद 19 अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार। यह नागरिकों को अपनी राय व्यक्त करने का अधिकार देता है। इस अधिकार के तहत कोई भी सरकार या व्यक्ति किसी की आवाज को केवल इसलिए दबा नहीं सकता क्योंकि उसकी राय उनसे अलग है। उदाहरण के लिए, किसी सरकार या नेता की आलोचना करने वाले व्यक्ति को जेल में डालने या उसकी आवाज दबाने की अनुमति कानून नहीं देता। इसके विपरीत उसे अपनी राय रखने की पूरी स्वतंत्रता मिलती है। दबादार अ निष्कर्ष। मूल अधिकारों का उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि कानून की सर्वोच्चता बनी रहे और किसी व्यक्ति या समूह को अनियंत्रित शक्ति न मिले। इसका मकसद कानून की सरकार की स्थापना करना है, ताकि प्रत्येक व्यक्ति को न्याय और समानता मिले और किसी भी प्रकार के अन्याय और भेदभाव से बचाव हो।